हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं dolo 650 tablet के बारे में। dolo 650 tablet का साल्ट नेम है पैरासीटामोल। पैरासीटामोल का दूसरा नाम है ACETAMINOPHEN. ये दो टाइप का होता है, एक तो एनाल्जेसिक होता है और दूसरा होता है एंटीपायरेटिक। जो एनाल्जेसिक मेडिसिन होती है ये रिड्यूस करती हैं फीवर को, जो फीवर को कम करती हैं, और एंटीपायरेटिक मेडिसिन जो होती हैं ये पेन सेशन को कम करती हैं। dolo 650 को बनाने वाली कंपनी है, मैन्युफैक्चर जो करती है Micro Labs Limited. अब हम बात करते हैं इसके यूज के बारे में। ये ड्रग जो है ना, जो माइल्ड टू मॉडरेट पेन, ये हल्के से मध्यम दर्द में दिए जाने वाली मेडिसिन है। इसको हम फीवर, हेडेक, सिर दर्द, मस्कुलर पेन, मांसपेशियों में जो पेन होता है उसमें भी दे सकते हैं। डेंटल पेन, दांत दर्द में भी दे सकते हैं। बैक पेन, जो हमारे शरीर के पीछे पार्ट में दर्द होता है वहाँ पर भी इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। इसको जॉइंट पेन, अर्थराइटिस, इसमें भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका हम रोमेटिक पेन्स, इसमें भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ईयर पेन और फ्लू में इस टैबलेट को हम दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके डेली डोज के बारे में। अडल्ट डोज, जो अडल्ट डोज है इसको एक दिन में हम तीन टैबलेट दे सकते हैं और मैक्सिमम चार से छः आवर के अंदर प्रत्येक डोज को हम दे सकते हैं। और चाइल्ड डोज के बारे में बात करें तो जो चाइल्ड डोज है, जो दो से तीन साल के बच्चे हैं, इनमें 150 mg एवरी डे, मतलब प्रत्येक दिन पाँच से छः घंटे के अंतराल के बीच में इसको हमें देना चाहिए। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसके प्रयोग से लिवर डैमेज हो सकता है और कुछ कंडीशन में देखा है, देखा जाता है कि एलर्जी रिएक्शंस भी हो सकती हैं, लो ब्लड प्रेशर हो जाता है और हमारे बॉडी में जनरल वीकनेस भी महसूस होती है इसके प्रयोग से, और कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है इसके प्रयोग से। तो इस मेडिसिन को लेने से पहले आप अपने doctor की सलाह ज़रूर ले लें। अब बात करते हैं इसके प्रिकॉशंस के बारे में। अगर किडनी से रिलेटेड कोई भी डिसीज़ आपके बॉडी में है तो इस टैबलेट का प्रयोग बिल्कुल ना करें। अगर आपका लिवर डैमेज है, हाइपर सेंसिटिविटी है, स्टोमच पेन है, irregular heart beat, nausea, vomiting आदि जैसी कोई भी बीमारी है तो इस टैबलेट का प्रयोग बिल्कुल मत करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thanks for watching.